चाहे कोई सा भी सीज़न हो, किसी ना किसी को किसी ना किसी सीज़न में हेयर फॉल की प्रॉब्लम तो होने ही लगती है। हेयर फॉल या Hair loss की प्रॉब्लम में दो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। पहली तो हमारा इंटरनल इनटेक वो अच्छा होना चाहिए, उसके बाद हमें टॉपिकल एप्लीकेशन पर जाना चाहिए। टॉपिकल एप्लीकेशन से भी हमारे बालों को अच्छा बूस्टअप मिलता है hairgrowth के लिए और एक अच्छा खासा पुश मिलता है NewHair के लिए। आज मैं कुछ ऐसी ही रेमेडी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपके एक्सट्रीम लेवल के हेयर फॉल को कम करने में मदद करेगा, नॉर्मल करने में मदद करेगा, साथ ही साथ आपकी न्यू hairgrowth भी, NewHair भी लाने में मदद करेगा। हमारा आज का स्पेशल इंग्रेडिएंट है जिंजर, अदरक। जी हाँ, खाने का टेस्ट बढ़ाने वाली ये चीज़ हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने में भी काफ़ी लाभदायक होती है। इसमें anti bacterial and anti fungal properties होती हैं। अगर आपके स्कैल्प में इचीनेस की प्रॉब्लम है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, उसे कम्प्लीटली सबसाइड करती है। आप इसे किसी भी सीज़न में अप्लाई कर सकते हैं। समर्स में, मानसून सीज़न में, किसी भी सीज़न में आप इस रेमेडी को ट्राई करेंगे, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिलेंगे। आपका हेयर फॉल जितना भी एक्सट्रीम हो वो नॉर्मल हो जाएगा। अच्छा, कोई भी रेमेडी आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये नहीं आप एक रेमेडी कर रहे हैं, दूसरे दिन आप दूसरी रेमेडी कर रहे हैं, फिर तीसरी रेमेडी, चौथी रेमेडी, ऐसा नहीं करना है। एटलीस्ट एक रेमेडी को आपको फिफ्टीन डेज़ तक यूज़ करना है, उसके बाद स्विच करके आप नेक्स्ट फिफ्टीन डेज़ कोई दूसरी रेमेडी स्टार्ट कर सकते हैं। आपको हर दिन अलग-अलग रेमेडीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है। इस तरह आपके बालों को, आपकी स्कैल्प को भी ये समझ नहीं आएगा कि उन्हें क्या एक्सेप्ट करना चाहिए क्या नहीं। I hope मेरी बात को आप समझ गए होंगे। जिंजर हमारी स्कैल्प पर ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट कर देता है, बढ़ा देता है, हमारा hairgrowth का प्रोसेस होता है वो फास्ट हो जाता है। जिंजर में होते हैं essential vitamins, fatty acids and minerals जो कि हमारे हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रेंथन करते हैं और हमें Hair loss की प्रॉब्लम से बचाता है। जिंजर को हम ग्रेट कर लेंगे और फिर इसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। मैंने जिंजर को ग्रेट कर लिया है, उसके बाद मैंने इसका जूस निकाल लिया है। तो ये जूस हमारे पास दो चम्मच के करीब जूस हमारे पास जिंजर का आ गया है। विंटर सीज़न चल रहा है, थोड़ा सा फ्रीज हो सकता है बालों में और ये प्रॉब्लम ना हो इसलिए हम इसमें मिलाएंगे कैस्टर ऑयल। अगर समर सीज़न में आप ये रेमेडी इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप कैस्टर ऑयल की जगह इसमें कोकोनट ऑयल मिलाएंगे। कैस्टर ऑयल भी हमारे ब्लड सर्कुलेशन को स्कैल्प पर स्पीड अप कर देता है, बढ़ा देता है। इससे हमारे हेयर फॉल को कंट्रोल करने में बहुत मदद मिलती है और न्यू hairgrowth भी हमें मिलती है। हमारा इसमें तीसरा इंग्रेडिएंट है रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल। चाहे तो इन दोनों को ही मिक्स करके अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल जिंजर के साथ जो काम करता है बहुत ही अमेजिंग काम करता है। जो रिजल्ट्स हो देखने को मिलेंगे ना आपको हेयर फॉल में, वो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। आप खुद देखकर चौंकने वाले हैं। धमाकेदार काम करता है रोज़मेरी जिंजर के साथ। सो आप चाहें तो इसे डाल सकते हैं, अगर आपके पास है तो आप इसे डाल सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे भी अप्लाई कर सकते हैं। रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल हमारी इस रेमेडी में चार चांद लगा देगा और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बना देगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अच्छे से।
और आपको बिल्कुल भी लेट नहीं करना है, जिस टाइम आप इसको प्रिपेयर करेंगे ना उसी ही टाइम आपको इसको अप्लाई भी करना है। अगर आप इसे मॉर्निंग में अप्लाई करेंगे तो कम से कम एटलीस्ट आपको थर्टी मिनट्स इसको रखना ही है। लेकिन मैं ये रिकमेंड करूँगी कि आप ओवरनाइट के लिए इसको मसाज करें और ओवरनाइट के लिए छोड़ दीजिए, फिर मॉर्निंग में आप इसको अच्छे शैम्पू से वॉश कर लीजिए। मैं कोई भी ऑयल लगाती हूँ पर्सनली तो मैं ओवरनाइट के लिए ही छोड़ती हूँ, मॉर्निंग में मैं ऑयलिंग नहीं करती हूँ, तो इससे रिजल्ट्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। हफ्ते में दो बार ये रेमेडी को ज़रूर यूज़ कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये मेरी रेमेडी आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है इसके रिजल्ट्स को देखने के बाद। आशा करती हूँ आप सभी के बाल स्वस्थ और सुंदर हमेशा बने रहें। अगर आज की वीडियो मेरी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ एक ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye guys.